हेलो अरिवन क्या आला आपका आज हम डिसकस करने में आरले हैं एक्जेंप्ली वर्गों सिविल सर्वेंट सीरीज में आईपेस ओफिसर महेश भापत 1995 बैच आईपेस ओफिसर को उनकी सक्सेस टोरी कैसे उन्होंने कैसे उन्होंने रेस्क्विक है इतने सारे बच्चों को अंडर ओपरेशन समाइल हम बूर डिसकस करेंगे एक जिसमा आपको बता दू दो 2013 में 11 question already ऐसा ही कुछ आ चुका है जहां पर पठाका फैक्ट्री है तामिल लाडू में आपको पता है बड़ी फेमस है वहां पे कुछ बच्चे पाए गए काम करते हुए तो आपका क्या reaction होगा ऐसा कुछ question था आपको पढ़ लेना इसलिए मैं बता रहा हूं यह सीरीज में इसलिए बनाओ ता कि आपको पता चले जो problem-solving techniques method option है क्या क्या हो सकते आपके पास इसके लावा हम क्या क्या जो ethical जो syllabus उस्टी चीज़ए पढ़ेंगे IPS officer की leadership quality उसकी dedication to our services compassionate towards weaker section of society और साथ में देखेंगे हैं DPSP जो article 39 है उसमें कौन सा use हो रहा है हाँ अगर हम specifically बोले उसको कैसे use किया जा रहा है यूज किया जा रहा है means कि जो state की obligation towards the citizen उसमें क्या है अब बात करते है operation smile है क्या इसके अंदर क्या करेंगे हर साल January से जुलाई तक क्या किया जाएगा जो missing children है या जो child labor है जो hazardous industries के अंदर है उनको rescue किया जाएगा उनको rehabilitate किया जाएगा अब इसके अंदर क्या है जो पुलिस वाले वो ढूंडेंगे जो under clear section of society के जो चैस पेशली जिनकी economic condition अच्छी नहीं है जो जो के लिए भार आए हैं उनको जोब चाहिए क्योंकि कंडिशन तो अच्छी है नहीं तो कहीं ना कहीं जोब ढूंडते हैं तो उनको क्या कर लिया जाता है जो इंडस्ट्री में भी हो सकते हैं होटल में यूज किया गया है वो देखिए तो ट्रेस मिसिंग किल्टर अंदफ फेशल रिग ओगनाजिशन एप डर्पन इस डेवलट बाइट तेलंगाना पुलिस एक डेवलब करते हैं ताकि जो मिसिंग जिल्टर हैं उनकी फोटो ली जाए और उनको चेक किया जाभी कहां कहां है अब यह देखिए कितना चाही यूज किया गया है टेक्नोलिजी का अब मैं डिसकस करने वालों किस हालत में इन बच्चों को रेस्क्यू किया गया कैसे रेस्क्यू किया गया क्या उनकी कंडिशन थी क्योंकि यह जानना जरूरी है तभी शायद आपको यह जी समझ में अब जो अधर स्टेट के थे वो कौन-कौन से थे औरिसा था राजस्तान हो गया बिहार हो गया जारखन हो जाई यह सब अब कौन-कौन से प्रोफेशन में थे यह कोई चाइड लेबर का काम करना था किसी से भीक मंगवाई जा रहती बैकिंग किसी से रैक पिकिंग तो आप यह सोचे कितनी बुरी हालत होगी कि अपनी बच्चों से भीक मंगवा रही है तो मेरी रिक्वेस्ट है आप कहीं भी सडक पे या कहीं सिगनल पे भीक मांग रहे हैं तो आप उनको ना दे आप इस चीस का पार्ट ना बने क्योंकि वो फोस्फूल है और कहीं ना कहीं यह पुरा का पुरा रैकेट चलता है। सोना बच्छों को रेस्क्स किया गया हैजार्ज कंडिशन में इंडस्री आपको पता है या जो इंसों के भटे होते अगर आपने सना वहां पर बच्छों उससे काम कर आणा जाता है। Toh यह सारी चीजसे बब्चे रसक्व किये गंदी थी अब ज़रा सोच ये कितना अपने आपने ग्रेव सिचुईशन है और ये काम को उन कर रहा है जो भागवत जी है आईपेस ओफिसर उन्होंने इसके अंडर ये सारा काम कर रहे और इतने सारे बच्चे को रेस्क्यू किया है और ये 2017 से चल रहा है इनके खिलाब केस दर्ज किया ये सबसे चीज़ है क्योंकि इनको सजा दिलाना सबसे इंपोर्टेट है और जिब ये न्यूज बाहर चाहेगी तो हो सकता है बहुत सारे लोग ये काम ना करें और बहुत सी धारा यूज करी गई जैसे चाइल्ड ट्रैफिंगिंग हो गया चा इंटे बनती है अब वहां दिखा गया भी पूरी फैमिली के साथ बच्चे भी आये हुए हैं चोटे बच्चे अब उनको कुछ करने को है नहीं तो वह क्या करते हैं अपने माबाप की ही हैल्प करना शुरू कर देते हैं इसको कैसे सोल किया जाए इन्होंने क्या किया वही है इसको स्कूल बनाया और किया करें यहां अब बच्चे उपकाम नहीं करेंगे यहां चोथी लास तक पढ़ें इसको कहीं जाने की जूर्टनी अ तो यह कितनी अच्छी चीज़ मों बच्चे अब उनको पढ़ाया जाहे यह तो एंग्यो है उनकी एंग्यो का नाम है aid. एक्षेट ईंट्रेशन इंटरनेशन एक हैं टिस्टिक एड्मिस्टेशन की हरी है जो पुलीस है वो कर रही है साथ में जो ब्रीकलीन इसके लावा और क्या चीज है क्योंकि बच्चे दूसरी स्टेट से जैसे उडिसा से है महाराष्ट्रा से इन्होंने क्या क्या है जो यौनल लैंगूज है उसी को यूज किया अब मैं डिसक्स करने वालों डिरेक्टिव प्रिंसे और स्टेट पोलिसी आपको शायद यह स्पेसिफिक लिए तो याद नहीं होगा मैं इसी लिए चीज़ों कनेक्ट कर रहा हूं अब मैं अगर मैं यह आर्टिकल का एक दो क्लोज बताऊंगा तो आप कुछ ज्यादा चां अब दो किया गया है यह भी हां पे अप्ली के दल यहां इस तरह इनको को कनेक्ट करोगे तो ज्यादा अच्छे से याद रहेगा और इन चीज़ों को यूज कर सकते हैं अधर जस्टिफिकेशन इन के स्टेडिस कि यह हमारी ओब्लीकेशन है आप गवर्मेंट का पार्ट हो तो आपकी यह ड्यूटी है डीपीएसपी में दैट्स आल फॉर